मंगल हवन अमंगल हारी द्रवह सोदस रथ अजिर बिहारी दीन दयार बिरुधु संभारी हरवनाथ ममो संकत भारी होई है वही जो राम रचिराखा को करी करक बढ़ा वैसा था हरी अनंत हरी कथा अनंता कहा ही सुनेगी बहु की थी सपे संता जाकी रहे भावना जैसी जाकी ही रहे देखे गोस्वामी तुक्सिजाज जी बड़ा संदर समझाते है जिसकी जैसी द्रस्टी होती है उसको सामने वाले की वैसी ही मुरत दिखाई देती है राम चरित मानस हमें कदम कदम पे कहुत कुछ सिखाता है इसलिए अपनी द्रस्टी को अपनी सोच को हमेशा पॉजिटिव रखिए नेगटिव सोचों के तो आपको सामने वाला नेगटिव दिखाई देगा ये रामचरित मानस हमें जीना सिखाता है ये रामचरित में जीना सिखाता है ये रामचरित में जीना सिखाता है ये रामचरित में जीना सिखाता है जोड़ार दालिया सुन जननी सोई सुत्व बड़े भागी बागवान राम को बनवास हुआ मा कॉशन या परेशान है मा का हिर्दय है राम को रोग रही है कहने लगी बेटा तू बन में कैसे रहेगा कोई बात ने पिता ने कहें दिया तू मज जा लेकिन राम कितने सुदर बात कहते हैं इस संसार में वही पुत्र बड़े भागी है जो अपने माता पिता के चरणों का अनुरागी है सुनू जननी सोई सुत्व बड़े भागी जो पितू मातू बचन अनुरागी निर्मले मन जने सो मुही पाः लोही कपटे छले छिचने भावा पूजी महशी महश योगी जी राम राज की चौपाईयां बड़े सुन्दर लगती थी क्योंकि वो चहते में थे कि पूरे संसार में पूरे विश्व में राम राज की स्थाफना हो उनकी सोच कितने बड़ी सोच थी महशी जी ने अपने ले नहीं सुचा पूरे संसार के लें सुचा राम राज में इसी क्या विशेष्टा थी जो महशी चहते थी राम राज में कोई दुखी नहीं था कोई दरिद्र नहीं था किसी व्यक्ति की अल्प मृत्यों नहीं होती सारा समाज आपस में प्रेम भावर महपत से रहता है और यहीं महशी जी का सपना था तो आईए कुछ पंकियां गुरुदेव के श्री चरणों में अर्पित दरता हुआ है आपको श्राता है प्रमु जग माही पूरी रहा सपने हुँ अघनाही राम भगती रत नर अगनारी सकले परमु गती के अधिकारी अल्प मृत्यों नहीं कब निहु पीरा सब सूंधर सब बिरुज शरीरा नहीं दरीद्र नहीं दरीद्र कोंबुखी न दीना नहीं अबुधन लेच्छन हीना सब गुनाले पंडिती सब ज्यानी सब प्रतके नहीं अपट सयानी मंगले हवने अमंगले हारी ब्रव मुसु दसरथ अजरी बिहारी